तो डियर स्टूडेंट्स, आइए अब हम potential में थोड़ा आगे बढ़ते हैं। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि कैसे अलग-अलग पॉइंट चार्जेस हों तो उनके पोटेंशियल्स निकालें। तो पॉजिटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज, जैसा भी चार्ज है उसी तरीके से उसका potential ले लिया जाता है और एल्जेब्रिकली उसको ऐड कर देते हैं, क्योंकि potential एक स्केलर क्वांटिटी है। ऐसा हम लोगों ने समझा था और उसमें क्वेश्चंस भी किए थे। Potential energy is equal to potential जो मूव कराना है इनटू उस पॉइंट पर potential जो बाकी चार्जेस हैं उनके कारण क्या हैं। इस तरीके से potential एनर्जी का कॉन्सेप्ट हम लोगों ने समझा था। तो अब हम लोग यहाँ पर कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन अगर चार्ज का हो, जैसे यहाँ पर रिंग में दिखाया हुआ है और ये आपको यहाँ पर डिस्क में दिखाया हुआ है, तो इनको हम लोग कैलकुलेट करना सीखते हैं कि कैसे हम potential ड्यू टू रिंग देखेंगे और कैसे उसके क्वेश्चंस आते हैं उसको हम अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर एक रिंग है और उसके एक्सिस पर, जब एक्सिस की बात करते हैं तो उसके प्लेन के वो परपेंडिकुलर होता है, तो वो जो पॉइंट आप लेते हो उसके ये जो सरकमफरेंस है उससे वो इक्वल डिस्टेंस पर होता है। कोई भी पॉइंट आप लोगे सरकमफरेंस का, वो कितने डिस्टेंस पर आएगा, root R square plus X square, जहाँ पर ये एक्सिस पर एक्स डिस्टेंस पर पॉइंट लिया है और इसका रेडियस जो है वो आर है। तो यहाँ पर चूंकि कोई भी इसका सरकमफरेंस का पॉइंट यहाँ से ये फिक्स्ड डिस्टेंस पर है, तो आप कहोगे इस सरकमफरेंस का अगर थोड़ा सा हमने चार्ज डी क्यू यहाँ कंसिडर किया हुआ है तो उसका potential जो बनने वाला है वो बनने वाला है K into D Q upon distance root R square plus X square. तो इसी potential को आप क्या करोगे कि जो स्मॉल चार्ज के कारण आपने निकाला है उसको इंटीग्रेट करके टोटल potential इस रिंग का इस पॉइंट पर निकाल लोगे। तो यहाँ पर v इज इक्वल टू जो आ जाएगा, ये बाकी चीज़ें जो k है और root R square plus X square है, चूँकि हर एक पॉइंट से फिक्स डिस्टेंस है इसलिए वो आप बाहर कर दिया। तो यहाँ पर आप इंटीग्रेशन जो करोगे वो डी क्यू का करोगे कि ऐसे जो भी चार्जेस यहाँ पर हैं वो सब का potential यहाँ पर ऐड हो गया। तो ये आंसर आ गया v is equal to K Q upon root R square plus X square. देखें अगर हाफ में हम चार्ज q देते और नेक्स्ट हाफ में टू क्यू देते तो आप उसको सिंपली ऐड कर देते, q plus two Q is equal to क्या आ जाता आपका आंसर, थ्री आ जाता, थ्री के क्यू अपॉन, क्योंकि सबकी डिस्टेंस बराबर है। तो अगर किसी रिंग में आपको उसके अलग-अलग पोर्शन में चार्ज अलग-अलग हों तो उनको क्या करना है, सीधा ऐड कर देना है। तो इस तरीके से ये potential आया। आप बताएं इसके सेंटर पर potential क्या होगा। रिंग के अगर आप सेंटर में आते हो तो वो सेंटर पॉइंट हर एक पॉइंट से यहाँ पर आर डिस्टेंस पर है, तो आप कहोगे K Q by capital R होगा। तो आपका ये फार्मूला भी क्या x is equal to zero रखने पर के क्यू बाई आर दे रहा है, हाँ दे रहा है। तो ये potential है सेंटर पर और ये potential है एक्सिस पर। एग्जाम्पल।
देखिए, ये एग्जाम्पल हमने बनाया हुआ है कि एक रिंग के एक्सिस पर एक पॉइंट लिया हुआ है और ये पॉइंट कितनी डिस्टेंस पर लिया है, आर रूट थ्री, इसका रेडियस आर है। तो आप बता सकते हो ये जो डिस्टेंस होती है root R square plus X square वो कितनी हो जाएगी, टू आर हो जाएगी। खैर, ये जो पॉइंट आपने लिया हुआ है ये पॉजिटिव चार्ज है, ये रिंग भी पॉजिटिव थी। आपको पता है इसका Field इसको बाहर की तरफ, दूर की तरफ ले जा रहा होगा, क्योंकि Field का फार्मूला आपने निकाला था K Q X upon R square plus X square raise to power three by two. अभी उसका यूज़ नहीं करना, ये Potential पर है, एनर्जी कंजर्वेशन पर है। कहता है कि what, uh, minimum speed should be imparted to this particle so that it can cross this ring. तो आप कहेंगे कि इसको क्रॉस करने के लिए इसकी मिनिमम स्पीड इतनी हो कि ये सेंटर तक पहुंचे, क्योंकि जैसे ही सेंटर से बाहर हुआ ये तो फिर तो ये खुद ही इसका Field जो है उसको उस तरफ ले जा लेगा। तो यहाँ पर आप एनर्जी जो कंजर्व करोगे मिनिमम स्पीड के लिए इस पॉइंट से इस पॉइंट में करोगे। तो यहाँ पर हमने इस पॉइंट को ए कहा है, इस पॉइंट को सी कहा है। टोटल एनर्जी को हमने कंजर्व किया है कि potential energy at A plus kinetic energy at A is equal to potential energy at C plus kinetic energy at C. Potential अगर आपको पता हो तो आप Potential एनर्जी लिख सकते हो। यहाँ पर Q इंटू वी ए, क्योंकि Q चार्ज को मूव करने वाले हो। यहाँ पर A पॉइंट पर Potential कितना है, C पॉइंट पर कितना Potential है, तो Potential एनर्जी को लिखना आप जानते हो। अब A पर हमको काइनेटिक एनर्जी चाहिए और हम कहते हैं कि ये, ये जो काइनेटिक एनर्जी है या ये जो स्पीड है, it is just sufficient to make it move along this line and just to reach it at this point C. तो यहाँ पर अगर ये पहुँचा दे तो वहाँ पर हम काइनेटिक एनर्जी को ज़ीरो ले रहे हैं, ठीक। तो half M U square is equal to Q into V C minus V A. अब आप कहोगे कि सी पॉइंट पर Potential क्या है, सी उसका सेंटर है, अभी आप देख करके आए तो आपने सी पर Potential लिख लिया। ए जो है ये आर रूट थ्री था आपका, और यहाँ पर हम लोगों ने देखा था कि ये जो, आ, K Q upon root R square plus X square है ये टू आर बन जाएगा। तो K Q by R minus K Q by two R is equal to क्या बन जाएगा, half M U square is equal to K Q Q by two R. तो इससे आप यू निकाल लेंगे। तो इस तरीके से ये क्वेश्चंस आते हैं एनर्जी कंजर्वेशन के, तो आपको ऐसे करना है, ठीक है। अब जैसे आपको क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि मान लीजिए एक रिंग दी हुई है आपको और दूसरी रिंग दी हुई है, इनके चार्जेस आपको क्यू वन क्यू टू दिए हुए हैं, इनके रेडियस दोनों के आर हैं सपोज, और ये डिस्टेंस आर रूट थ्री है, ये आपका ए है, ये आपका बी है। अब पूछता क्वेश्चन ये है कि यहाँ पर हम कितना इसको स्पीड दें कि ये पार्टिकल यहाँ पहुँचे। तो आपको काम वही करना है, आपको Potential पता होना चाहिए तो आप एनर्जी कंजर्व करके काम कर सकते हो, ठीक है। या आपको पूछा जाता है कि यहाँ पर Potential, यहाँ पर Potential अगर आपको पता हो तो Potential एनर्जी का डिफरेंस आप ला सकते हो। तो Potential डिफरेंस, Potential एनर्जी का डिफरेंस, ये सब आप निकाल सकते हो।
तो आइए अब हम यहाँ पर potential due to a disc देखें ऑन इट्स एक्सिस। तो क्या करोगे, अगर सिग्मा है charge density charge per unit area, तो आप कहोगे कि यहाँ पर हमको इसमें क्या करना है, एक छोटा सा रिंग लेना है, आर रेडियस का, डी आर विड्थ का। उस रिंग का सरकमफरेंस टू पाई आर है, विड्थ डी आर है, तो उसका एरिया जो हो गया वो हो गया two pi r d r. चूँकि उसमें charge density charge per unit area दी हुई है, इसलिए sigma into two pi r d r आप कर दोगे। तो यहाँ पर जो इसका potential बनेगा एक्स डिस्टेंस पर स्मॉल आर रेडियस की छोटी सी रिंग जो आपने लिया हुआ है उसका, तो वो ये बनेगा जो आप पहले यहाँ पर डिराइव करके आए, वो फार्मूला यहाँ आप लगाओगे, है ना, K D Q upon root r square plus x square. तो D V is equal to जो बन जाएगा वो बनेगा one by four pi epsilon naught, D Q की वैल्यू आपने रख दी और ये root r square plus x square. Total potential निकालना है तो इसी का क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है। तो आपने ये टू पाई से ये फोर पाई को कैंसिल किया तो टू आया, तो sigma by two epsilon naught और यहाँ r d r upon root r square plus x square हो गया। अब इसका इंटीग्रेशन करना है तो ऊपर आर डी आर अगर हो तो यहाँ पर जो भी क्वांटिटी है ये, इसको आप टी मान लेंगे। तो टू आर डी आर, चूंकि एक्स वेरिएबल नहीं है, यहाँ पर आर वेरिएबल है, जीरो टू कैपिटल आर इसको वेरी करना है ना। तो जब इसको आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो two r d r is equal to d t हो जाएगा। तो आर डी आर को क्या लिखना, one by two d t. तो ये आर डी आर की जगह में one by two d t दिख रहा होगा, और यहाँ पर ये जो r square plus x square जिसको टी माना था ये रूट टी हो गया। तो टी टू द पावर ऊपर जा करके वो माइनस हाफ हो गया। तो उसका जो इंटीग्रेशन है वो हमको पता है कि minus half plus one upon minus half plus one, तो टू रूट टी हो जाएगा। तो टी की वैल्यू यहाँ रख दिया। अब लिमिट हमारा स्मॉल are को कहाँ से कहाँ चेंज करना, जीरो टू कैपिटल आर। तो आपका जो potential आ गया डिस्क में वो ये आ गया sigma by two epsilon naught into root r square plus x square minus x. तो ये potential हो गया। अगर इसके सेंटर में जाना हो हमको तो एक्स इज इक्वल टू क्या करना पड़ेगा, जीरो। तो x is equal to zero रखने पर ये आ जाता है sigma r by two epsilon naught. अब इस पर एक एग्जाम्पल आपके लिए है कि यहाँ पर आप देखो ये डिस्क रखी हुई है, इसमें सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा है, रेडियस आर है, और इससे एच डिस्टेंस पर ऊपर वर्टिकली अप, ठीक है, ग्रेविटी में आपको यहाँ पर ये काम करना है कि ये अगर आपका हॉरिजॉन्टल प्लेन में रखा हुआ है डिस्क, यहाँ पर आपको वर्टिकली एक पॉइंट को रिलीज करना है। ये जो पॉइंट है वो क्यू चार्ज है और एम मास है। तो ये कहता है कि ये यहाँ से यहाँ आ रहा है, ये एच हाइट पर है। तो वो बोलता है find the height at which the particle having Q by M की वैल्यू दे दिया है four epsilon naught g by sigma can reach to the centre of disc.
यहाँ पर चूंकि ये इसको क्या करेगा, रिपेल करने की कोशिश करेगा, तो वो कहता है कि कितनी हाइट पर हम मिनिमम दे दें, इसको छोड़ें कि यहाँ पर ये सेंटर पर पहुँच जाए, ठीक है, जस्ट पहुँच जाए, यानी वहाँ पर आप उसकी काइनेटिक एनर्जी को जीरो लिखेंगे। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी भी जीरो है। तो जब आप एनर्जी कंजर्व करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जब इस पॉइंट पर है, पी पॉइंट पर है, तो उसके पास एक ग्रेविटेशनल potential एनर्जी है और एक इलेक्ट्रोस्टैटिक potential एनर्जी है, ठीक है। दोनों का सम इज इक्वल टू जब ओ पर पहुंचा तो केवल उसके पास इलेक्ट्रोस्टैटिक potential एनर्जी है। तो इस तरीके से आपने एनर्जी कंजर्व किया। तो ये M G H is equal to हो गया Q into V O minus V P. अब वी ओ का मतलब सेंटर है और सेंटर पर आपको पता है सेंटर पर क्या होता है, sigma R by two epsilon naught. तो वी ओ के लिए ये देखो sigma by two epsilon naught है और इसका आर है, और माइनस वी पी जब आप करोगे तो वी पी का मतलब है एच डिस्टेंस पर। तो बताओ उस पॉइंट पी पर क्या potential हो जाएगा, sigma by two epsilon naught into root over R square plus H square minus H. तो जब इस वी पी को माइनस करोगे तो वो माइनस एच प्लस बन जाएगा और ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये इसको माइनस करने पर ये H minus root R square plus H square हो जाएगा। अब यहाँ आपको क्यू बाई एम दिया हुआ था, इसीलिए दिया था कि इसको आप सिंप्लीफाई कर सको, ठीक है। तो क्यू बाई एम की वैल्यू आप यहाँ पर पुटअप करोगे तो ये जो four epsilon naught G by sigma है वो आपने पुटअप किया, ये sigma by two epsilon naught है ना, इंटू हुआ उससे, और ये R plus H minus root R square plus H square. Solve करेंगे इसको तो एच इज इक्वल टू आपका आंसर आ गया, क्या आ गया, H is equal to four by three R. तो ऐसे आपको एनर्जी कंजर्वेशन के क्वेश्चंस करने हैं इन पर बेस्ड। अब आप आइए, आपको relation between E and V, इस पर बहुत क्वेश्चन बनते हैं और हम आपको जो असाइनमेंट देंगे वो इस पर बेस्ड क्वेश्चंस ज़्यादा रहेंगे, इसलिए इसको ध्यान से समझ लें, ठीक है। जैसे आपने जब potential के लिए या potential डिफरेंस के लिए रिलेशन निकाला था तो आपने यूज़ किया था D V is equal to minus E dot D R. Potential energy के लिए क्या किया था, D U is equal to negative of the work done by the internal force. अब यहाँ फोर्स की जगह में Field ले लिया था आपने, क्योंकि इसकी डेफिनेशन में आया था the work done in bringing unit charge from infinity to the given point, इसलिए D V is equal to minus E dot D R है। तो ई जो है वो आप जानते हो वेक्टर क्वांटिटी है, इसके थ्री कंपोनेंट्स में इसको ऐसे आप लिखोगे, ऐसे डी आर को भी आप थ्री कंपोनेंट्स में ऐसे लिखोगे और इनका डॉट प्रोडक्ट करोगे तो क्या आ जाएगा बताएं, D V is equal to हो जाएगा minus E X D X minus E Y D Y minus E Z D Z, ठीक है। इसी को इंटीग्रेट करना है आपको। जैसे एक पॉइंट पर आपको potential दिया हुआ है X one Y one Z one पर, आपको x two y two z two पर निकालना हो तो आप यहाँ पर लिमिट रख देंगे, जो भी आपको v की वैल्यू दी हुई है वहाँ पर, जिसकी नहीं दी है वो आपका ये आ जाएगा minus E dot D R. अब इसको आपकी लिमिट्स हैं x one y one z one से x two y two z two पर, तो आप जब इसको ये कंपोनेंट में यहाँ पर आपने सॉल्व किया है तो ये थ्री टर्म्स आए हुए हैं। अब इसको इंटीग्रेट कर रहे हो आप, ठीक है, तो यहाँ पर d v is equal to क्या हो गया, minus E x d x minus E y d y minus E z d z. इसको प्रॉपर लिमिट्स में आपको इंटीग्रेट करना है। तो potential x one y one z one पर अगर गिवन है तो हम x two y two z two पर निकाल सकते हैं। यहाँ लिमिट जो है जब एक्स में कर रहे हो तो एक्स वन से एक्स टू, वाई में कर रहे हो तो वाई वन से वाई टू, जेड वन से जेड टू, तो यहाँ x one y one z one से x two y two z two पर आ गए। ये प्रॉपर लिमिट्स आपकी आ गई, ठीक है, बड़ा आसान है ये। अब इस पर बेस्ड क्वेश्चन देख लें हम लोग तो और आपको समझ में आ जाए। जैसे हमने e is equal to दिया हुआ है माइनस टू आई, तो ई एक्स क्या हुआ माइनस टू, तो जहाँ पर ई एक्स लिखना है आपको, ये ना फार्मूला आपका minus E x d x minus E y d y minus E z d z, तो जो ई एक्स जगह में माइनस टू रखोगे तो वो प्लस टू बन जाएगा, ठीक है, और ये plus three j five z k, तो आप कहोगे कि हमारा ई वाई जो है वो प्लस थ्री है, तो ई वाई प्लस थ्री रहेगा तो ये माइनस साइन वैसे ही रहेगा। ई ई जेड जो है आपका फाइव जेड है तो आपका ये माइनस साइन वैसे ही रहेगा। लेकिन इंटीग्रेशन में देखो जो कांस्टेंट है ई एक्स ई वाई ये कांस्टेंट थे, बाहर चले आए, लेकिन ई जेड में जेड आया है तो उसको अंदर रखो। इसको आप क्या करें, इंटीग्रेट करें, डी एक्स का इंटीग्रेशन एक्स ही है, डी वाई का वाई है, और यहाँ पर जेड डी जेड है तो आप जेड स्क्वायर बाई टू लिखोगे, तो बाई टू को हमने बाहर किया है। और लिमिट्स आपकी ये कहता है कि potential at one one zero is five volt, और निकालना कहाँ है, माइनस वन टू वन पर। इस Field में इस पॉइंट पर potential ये है तो इस पॉइंट पर बताओ। तो आपको यहाँ पर ये फर्स्ट पॉइंट पर फाइव वोल्ट दिया हुआ है, ठीक है, सेकंड पॉइंट पर आपको निकालना है, और आपकी लिमिट्स आपको पता हो गई कहाँ से कहाँ जाना, वन वन ज़ीरो से कहाँ जाना, माइनस वन टू वन पर, माइनस वन टू वन पर, तो एक्स के साथ वाई के साथ जेड के साथ उनकी प्रॉपर लिमिट्स रख दिया। इसके बाद आपको कोई समस्या नहीं है, ये अपर लिमिट लोअर लिमिट रख दिया, इसको इंटीग्रेट कर दिया आपने, और इसमें जो लिमिट्स हैं वो आपने पुटअप की, इसको सॉल्व किया तो आपका आंसर फाइनली आ गया v जो है माइनस वन टू वन पर, ये आ गया है आपका माइनस फोर पॉइंट फाइव वोल्ट। ऐसे इन क्वेश्चंस को करना है। ई दिया रहेगा, एक पॉइंट पर potential दिया रहेगा, दूसरे पर निकालना है। एक और आपको एग्जांपल बिल्कुल ऐसे ही कि ई जो है यहाँ पर two i minus y j plus z square k है। कहता है ए पॉइंट आपका जीरो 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 है, ओरिजिन है, और उस पॉइंट पर potential फाइव वोल्ट है।
कहता है वन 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 पर निकालो, बिल्कुल वही d V is equal to minus E x d x minus E y d y minus E z d z, है ना। शुरू में आपको कहाँ था, ये ज़ीरो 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 पर था, फिर कहाँ जाना था, वन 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 पर जाना था, ठीक। Potential फाइव था, वी बी पर निकालना था। आप शुरू हो जाओ, ई एक्स की वैल्यू यहाँ से, ई वाई की वैल्यू, ई जेड की वैल्यू, वेरिएबल है तो अंदर रहेगा, कांस्टेंट है तो बाहर आप रख दें। तो यहाँ पर जब आपने इसको इंटीग्रेट किया तो आप इंटीग्रेशन करके उनके लिमिट्स रख दिए और आप V B is equal to nineteen by six volt यहाँ पर कैलकुलेट कर लिए। तो इस तरीके से इसको करना है। दूसरी बात, आपने यहाँ पर देखा कि अगर Field दिया हुआ है तो हम Potential निकाल सकते हैं, उसके लिए d V is equal to minus E dot d r हो गया, ठीक है। इसके इंटीग्रेशन से जो आपका electric field का लाइन इंटीग्रल है वो Potential डिफरेंस दे देता है, इंटीग्रेशन से आता है। तो इसका जस्ट रिवर्स प्रोसेस क्या हो जाएगी बताएँ कि electric field आप कैसे निकालोगे अगर आपको Potential दिया हुआ है तो, तो आप कहोगे E is equal to minus d V by d r होगा। इसका हम कहते हैं कि ये नेगेटिव ग्रेडियंट है, किसका, Potential का, Potential ग्रेडियंट कहलाता है ये Field, ठीक है। इसको हम लोग अभी नेक्स्ट यहाँ पर जो हम एग्जांपल्स आपको बताएँगे तो इसमें हम अभी बताने वाले हैं कि इसकी जो डायरेक्शन है वो वहाँ होती है जहाँ Potential कम होता है, ठीक है। और ये जो अगर हमको वो Potential के बीच में परपेंडिकुलर उनके डिस्टेंसेस पता हो तो हम ई निकाल सकते हैं। तो E is equal to minus d V by d r. पहले हम इसका थोड़ा मैथमेटिक्स समझ लें कि ई एक, ई एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसके थ्री कंपोनेंट्स होंगे और ये जो v है ये एक्स वाई जेड पर डिपेंडेंट हो सकता है, ठीक है। अगर ये कांस्टेंट हुआ तो Field हमारा ज़ीरो हो जाएगा और अगर ये डिपेंडेंट हुआ तो फिर हमको ई के कंपोनेंट निकालने पड़ेंगे। अगर ये एक्स वाई जेड में डिपेंडेंट है, जैसे हमने यहाँ v को लिखा two x square plus y z minus z square, कैसा भी एक्स वाई जेड का फंक्शन हो सकता है। तो यहाँ पर आपको E x E y E z जो है, तो ये जो E is equal to minus d V by d r है, एक्स कंपोनेंट निकालोगे तो आप पार्शियल डिफ्रेंशिएशन इसका करोगे, है ना, इस Potential का। तो आप जब पार्शियल डिफ्रेंशिएशन करते हो तो आपको मालूम है कि जब हम एक्स के विद रिस्पेक्ट में करते हैं तो वाई और जेड कांस्टेंट मानते हैं, वाई के विद रिस्पेक्ट में करेंगे तो फिर हमारा एक्स और जेड कांस्टेंट होगा। इसी तरीके से जेड के लिए हमारे एक्स और वाई कांस्टेंट हो जाएँगे। तो ये पार्शियल डिफ्रेंशिएशन से minus del V by del x E x देगा, minus del V by del y E y देगा, minus del V by del z E z देगा। तो जैसे इसको निकालने के लिए, जैसे आप x के विद रिस्पेक्ट में कर रहे हो, माइनस साइन के साथ लिखना है आपको, तो x के विद रिस्पेक्ट में कर रहे हो तो वाई जेड कांस्टेंट है, तो आपका देखो जी सेकंड और थर्ड टर्म का जो डिफ्रेंशिएशन है वो जीरो हो जाएगा x के विद रिस्पेक्ट में, क्योंकि उसमें x आया नहीं।
पहले में आया तो आप x के विद रिस्पेक्ट में इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो फोर एक्स हो जाएगा, माइनस साइन है तो माइनस फोर एक्स। वाई के विद रिस्पेक्ट में जब आप करने गए तो पहले टर्म में y है नहीं, इसलिए उसका ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। दूसरे टर्म में y है तो y का डिफरेंशिएशन जो हो जाएगा, एक z कांस्टेंट है तो z कांस्टेंट आया इंटू y का डिफरेंशिएशन y के विद रिस्पेक्ट में वन हो गया, तो यहाँ पर आपको z मिला, माइनस साइन के साथ लिख दिए। ऐसे z का डिफरेंशिएशन जब आप z कंपोनेंट निकालोगे, z के विद रिस्पेक्ट में करोगे तो z यहाँ पर टू टर्म्स में है, तो यहाँ y कांस्टेंट हो जाएगा, तो ये हमको z का डिफरेंशिएशन वन है तो ये केवल हमको y मिलेगा, यहाँ पर माइनस टू जेड मिलेगा। अब चूंकि माइनस साइन लेना है तो इसलिए वो minus y plus two z हो गया। तो ऐसे आपको डिफरेंशिएशन करके पार्शियल ई के कंपोनेंट्स निकालने हैं। फिर आप ई को वेक्टर फॉर्म में लिखते हो ये तीन कंपोनेंट में, I J K, E X E Y E Z उनके साथ, और ई एक्स क्या है, ई वाई क्या है, ई जेड क्या है, वो आपने निकाला हुआ है, यहाँ पुटअप करें तो ये जो ई है वो हमारा एक्स वाई जेड में डिपेंडेंट आया, ठीक है। तो अब आपको पूछेगा वो कि ई की वैल्यू आप वन टू वन पर निकालो, वन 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 पर निकालो, जहाँ भी पूछता है वो। अब आपको एक्स वाई जेड की वो वैल्यू रख देना है। जैसे हमने यहाँ एग्जांपल के लिए लिया कि find value of E at one one one, तो एक्स की जगह में वन लिखा आपने, वाई की जगह में वन, जेड की जगह में वन, तो आपका ये जो आया वो ये आया minus four I minus J plus K. इसका मैग्नीट्यूड चाहिए है, आप मैग्नीट्यूड निकाल लीजिए, sixteen plus one plus one that is हो जाएगा रूट एटीन यानी थ्री रूट टू। तो ऐसे ये क्वेश्चन को करना है, वहाँ पर हमको इंटीग्रेट करना है और यहाँ पर हमको डिफरेंशिएट करना है। ध्यान देना है कि पार्शियल डिफरेंशिएशन करना है, बस इतना, ठीक है। अब जरा इसी पर और आगे हम बढ़ते हैं तो जरा इक्वी पोटेंशियल सरफेसेस का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ लें पहले, फिर आपको E is equal to minus D V by D R पर बेस्ड इसका डिस्कशन हम देंगे, ठीक है। इक्वी पोटेंशियल सरफेस, तो आपको क्लियर है ये कि इक्वी पोटेंशियल का मतलब ही हो गया कि जहां पर पोटेंशियल इक्वल हो। अब पोटेंशियल इक्वल हो तो आप कहोगे कि उस सरफेस पर अगर आप एक चार्ज को मूव करोगे तो कोई वर्क डन नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर दो पॉइंट्स अगर लेते हो तो उनके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है। इसलिए हमने लिखा हुआ है no work is done on moving a charge on this equipotential surface, ठीक है। अच्छा, तीसरा पॉइंट यहाँ पर आपके सामने आया है कि अगर ये इक्वी पोटेंशियल सरफेसेस हैं, ये देखो सर्कुलर टाइप दिखाया है, इनके परपेंडिकुलर फील्ड दिखाया है, ठीक है। तो यहाँ पर dV is equal to हमने पढ़ के आया minus E dot D R है। तो जब ये इक्वी पोटेंशियल सरफेस एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर जाते हो तो इक्वी पोटेंशियल सरफेस के लिए जब आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में जाओगे तो वहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस नहीं मिलेगा। तो इक्वी पोटेंशियल सरफेस के लिए पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है। तो आप कहोगे कि यहाँ पर E dot D R zero आया और डॉट प्रोडक्ट जीरो आया, इसका मतलब है कि ई जो होगा वो उस डी आर के परपेंडिकुलर होगा। तो इसलिए इक्वी पोटेंशियल सरफेस के ये परपेंडिकुलर आता है।
ठीक है, तो electric field is perpendicular to equipotential surfaces, ये हमको ध्यान में रखना है। अच्छा, और भी पॉइंट्स आएंगे, हम उसको यहाँ पर देखेंगे एग्जांपल्स के through. Electric field and equipotential surfaces, ये जो आप देख रहे हैं ये इक्विपोटेंशियल सरफेसेस हैं। ये पैरेलल प्लेन्स अगर हैं, V is equal to V one, V is equal to V two, तो इस पूरे प्लेन में ये potential we one है, इस पूरे प्लेन में ये potential we to है। तो यहाँ पर आपका जो electric field है, अगर ये लाइन हमने यहाँ पर दिखाई हुई है इस डायरेक्शन में, तो आप ये देखें कि चूंकि E is equal to आपका था, क्या था, minus delta V by delta R, तो ये क्या शो करता है कि E की जो डायरेक्शन है ये वहाँ पर है जहाँ पर potential डिक्रीज होता है। ठीक है, तो यहाँ अगर ये V1 से V2 में आया है, इसका मतलब है कि potential डिक्रीज हो रहा है, V1 is greater than V2, तो ये decrease of potential divided by perpendicular distance between them, ये डेल्टा आर है। तो E is equal to हमारा, इसलिए हमने लिखा है यहाँ पर डिक्रीमेंट कितना potential का, V1 minus V two upon delta R. तो electric field की डायरेक्शन जो होती है वो इक्विपोटेंशियल सरफेसेस के परपेंडिकुलर है, और कहाँ से कहाँ है, हाई potential से लो potential की तरफ है। ये हमको देखने को मिला। अब देखो यहाँ पर हमने आपको इक्विपोटेंशियल सरफेसेस के यहाँ पर कुछ प्लॉट्स बनाए हुए हैं। तो ये इसमें पॉजिटिव चार्ज लिया, इसकी electric field आपको मालूम है, ये इससे दूर की तरफ जाती है। ठीक है, सरफेस से आप स्टार्ट करोगे और यहाँ पर ये चूंकि एक आइसोलेटेड चार्ज है इसलिए स्ट्रेट लाइंस मिलती हैं। अब यहाँ potential आपको पता है ये पॉइंट चार्ज के लिए K Q by R, E is equal to K Q by R square. ठीक, तो यहाँ आप जानते हो कि potential पास में ज़्यादा होता है, दूर जाने पर कम होता है। तो जहाँ कम हो रहा है वहाँ Field जाएगी, वो हम लोगों ने अभी डिस्कस किया, और इनके परपेंडिकुलर होगी। तो अगर ये Field लाइंस हैं तो इनके परपेंडिकुलर होगी, तो किन के परपेंडिकुलर होगी, तो ये जो हमने रेड से बनाया हुआ है डॉटेड लाइन, ये आपकी इक्विपोटेंशियल सरफेसेस हैं कि आर डिस्टेंस पर अगर कोई potential है के क्यू बाई are, तो आर डिस्टेंस पर ये स्फेरिकल रीजन में वो आपका क्या बनेगा, इक्विपोटेंशियल सरफेस बनेगा। तो ये जो डॉटेड बनाए हैं वो स्फीयर्स हैं। ठीक है, यहाँ पर आप कहोगे ये सर्कल है, ये टू डायमेंशनल प्लेन में हमने बनाया, लेकिन आप देखोगे कि पॉइंट चार्ज के लिए जो या स्फेरिकल कंडक्टर अगर है तो वहाँ पर इक्विपोटेंशियल सरफेसेस जो हैं वो स्फेरिकल होती हैं। और Field कहाँ डायरेक्टेड होता है, जहाँ पर potential कम होता है। आप देखो यहाँ पर अगर हमने शुरू में क्राउडेड दिखाया है, बाद में रेयरीफाइड दिखाया है, तो इक्विपोटेंशियल सरफेस ये आइडिया देता है कि जहाँ पर वो क्राउडेड है तो वहाँ पर क्या होगा, Field ज़्यादा होगा, और जहाँ पर रेरिफाइड है वहाँ पर Field धीरे धीरे कम होता रहेगा। ये आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिलती है। जैसे ये हमने देखो पॉजिटिव और पॉजिटिव चार्ज लिया, ये एक दूसरे को रिपेल करते हैं, तो Field लाइंस आप देख पा रहे हो एक दूसरे को रिपेल करती हुई दिखाई दे रही हैं। ठीक है, और ये आपको पता है कि इनके बीच में Field जो होगा वो ज़ीरो होगा। यहाँ Field लोगे तो ज़्यादा आएगा, यहाँ लोगे तो ज़्यादा आएगा उनके पास। तो इसलिए ये ये जो इक्विपोटेंशियल सरफेस को हमने प्लॉट किया है ना, तो यहाँ पर आप देखोगे कि इस तरफ जो है वो क्राउडेड है। जैसे ये बनाया है तो यहाँ पर थोड़ा दूर कर दिया है, ये दूर कर दिया है, यहाँ पर वो पास पास हैं और यहाँ दूर दूर हैं। ये आपको आइडिया देता है कि Field यहाँ ज़्यादा है और यहाँ Field कम है। तो ये जो है आपकी ये डॉटेड लाइन, ये इक्विपोटेंशियल सरफेस हैं पॉजिटिव पॉजिटिव के लिए। पॉजिटिव नेगेटिव है तो यहाँ पर जो आपका Field है ये बीच में ज़्यादा आता है, इसलिए क्राउडेड यहाँ पर देखेंगे इस तरफ इनके, इसके आप कहोगे राइट साइड में, इसके लेफ्ट साइड में, दोनों के बीच में ये क्राउडेड होंगी, ठीक है। उस तरफ जो आप बनाओगे तो यहाँ पर ये क्राउडेड है, यहाँ रेरिफाइड हो जाती हैं, ये, ये दूर दूर हो जाती है, ये क्राउडेड हो जाती हैं, ये दूर दूर हो जाती है। क्लियर है? तो यहाँ पर ये बताता है कि यहाँ Field ज़्यादा है, यहाँ Field ज़्यादा है, जबकि दूर जाने पर वो कम हो जाता है। ये पॉजिटिव और नेगेटिव के लिए ऐसा है। एग्जाम्पल देख लें, find field for the equipotential surfaces, है ना। तो ऐसी अगर हैं सरफेसेस तो क्या करोगे Field निकालने के लिए? आपने कहा कि इनके परपेंडिकुलर और वहाँ जहाँ पर ये कम होता है, तो यहाँ तो टू फोर सिक्स एट दिया हुआ है, तो कम कहाँ हो रहा है? इस तरफ हो रहा है। और इनके परपेंडिकुलर कैसी लाइन आएगी? ऐसी लाइन आएगी। तो आप देख पा रहे हो ये ब्लैक लाइन्स जो है हमने बताया बनाया है। अब थर्टी डिग्री है, यहाँ पर इसको परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे, ये नाइन्टी बना तो ये सिक्सटी बना, ये वन वन सेंटीमीटर की डिस्टेंस है। तो आप कहते हो कि ये अगर फोर से टू है या सिक्स से फोर है तो यहाँ पर डिक्रीमेंट इसका हुआ टू का, ये minus delta V by delta R लिखा ना, तो ये डिक्रीमेंट हुआ है टू का, और उनके बीच का सेपरेशन जो है वो यहाँ पर ये वन सेंटीमीटर है, तो यहाँ पर डेल्टा आर की वैल्यू ये देखो ये क्या है वन साइन थर्टी, क्योंकि ये आपका हो गया बेस, ये हो गया हाइपोटेन्यूज, ये परपेंडिकुलर, तो one cos thirty one sine thirty, इस थर्टी में अगर काम करते हो तो ये आपका सेंटीमीटर में है, उसकी वैल्यू रखा तो ये ई आ गया 400 वोल्ट पर मीटर। और कितने डिग्री पर होगा, तो अब ये 60 है तो यहाँ पर कितने डिग्री बनाएगा, ये 120 डिग्री बनाएगा एक्स एक्सिस से, तो इसलिए making 120 degree with X axis. दूसरा यहाँ पर देख लें, ये आपको स्फेरिकल सरफेसेस हैं, उनके Potential दिए हुए हैं, इक्विपोटेंशियल सरफेसेस 60 40 30, 60 है 10 सेंटीमीटर पर, है ना, 40 है 15 पर, और 30 वोल्ट कितने पर है, 20 सेंटीमीटर पर है। कहता है ई बताओ। तो यहाँ पर आपको ये इन्फॉर्मेशन जो आ रही है वो आ रही है कि वी और आर का जो प्रोडक्ट है वो कांस्टेंट है। जैसे देखो आप 60 वोल्ट 10 सेंटीमीटर 600 आया, 40 वोल्ट 15 सेंटीमीटर, दोनों का प्रोडक्ट करोगे तो V into are six hundred आता है, 30 के लिए 20 है ये, ठीक है। तो V into are जो है वो 600 आया वोल्ट सेंटीमीटर में। तो V is equal to आप लिखोगे ये 600 वोल्ट सेंटीमीटर बाई are, या इसको वोल्ट मीटर लिख लोगे तो सिक्स सिक्स लिख लोगे। तो सिक्स बाई are अगर है तो आप कहोगे Field कहाँ होगा, तो यहाँ पर इनके परपेंडिकुलर होगा जहाँ पर ये Potential कम हो रहा है।
ठीक है, तो जैसे वो पॉजिटिव चार्ज का आया था वैसे यहाँ पर ये आने वाला है। तो आप कहोगे ई की value minus d V by d R कर दूंगा। अब वन बाई आर है यानी R to the power minus one है, उसका डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, minus one into R to the power minus two, तो माइनस टू नीचे चला आएगा, माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो सिक्स बाई आर स्क्वायर हो गया। ये ई की वैल्यू आ गई। ये सिक्स डायमेंशन लेस नहीं है, उसमें वोल्ट मीटर है, ठीक है। तो सिक्स, सिक्स जो है वो डायमेंशनल कांस्टेंट है, six volt metre upon R square. और कहाँ डायरेक्शन है, रेडियली आउटवर्ड। तो ये हम लोगों ने एग्जाम्पल समझा। तो इनके बेस पर आपको क्वेश्चंस हम देंगे और उनको आपको सॉल्व करना होगा। ये जो इक्विपोटेंशियल सरफेसेस हैं और ये जो आपने रिलेशन देखा था d V is equal to minus E dot d R, integration करके निकालते हैं, डिफ्रेंसिएशन करके निकालते हैं, इनको आपको ध्यान से देखना है। और जो आपने कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन हो तो potential निकालना, इन पर एनर्जी कैसे कंजर्व करते हैं, वो सब आपने समझा। इसको एक बार और ध्यान से समझिएगा, फिर हम क्वेश्चंस भेजेंगे, वो क्वेश्चन सॉल्व करिएगा और सॉल्व करना आपका काम है। ज़रूरी नहीं कि आपके आंसर सही आ जाएं, नहीं आते हैं तो आप डिमोरलाइज हो जाएं, ये नहीं। आप नहीं आते हैं तो आपको सीखने को कुछ मिल रहा है कि हाँ मुझे ये लर्न करना है, तो आप उसको सीखने की कोशिश करना, हम उसका सोल्यूशन भेजेंगे। Okay, thank you.